अलो स्टूडेंट गुड मॉर्णिंग तो आज अपन बेटा डिसक्स करते हैं बिट सेशन टेश्री जेए मेंस का पेपर ठीक है ना यह मिट सेशन थेट है तो इसका पेपर फर्च डिसक्स करते हैं पन्जेए मैंस का इसमें बेसिकली कोनेक्स एक्षिन और हाय जिसको section D name देते हैं तो चलो बात करते हैं section A का question number first section A के question number first में क्या हो लगया है if the ellipse x square upon a square minus 7 plus y square upon 13 minus 5 equal to 1 described in a square of side line root 2a then a is equal to question का meaning क्या हो लगया है यह जो ellipse आपको given है this ellipse यह जो ellipse है आपका यह एक square के अंदर scrapड़ है मतला उसके अंदर sides को touch करके हुए बनाया गया है जिसकी side length के रूट 2a तो आपको a का interval क्या करना है find out देखो कैसे किया आगे question को थोड़ा समझे नहीं की try करना यह से लेट ऐसे समझो फर्स्ट आफ आप क्या करो square को रो करो sorry ellipse को यह ellipse है फिर बूला क्या क्या है यह जो ellipse है आपका यह square के अंदर described है इसका meaning अब आप थोड़ा इसको logically समझो जब आप square डो करोगे देखो circle की case में क्या होगा जैसे लेट यह circle है जिसका center 0-0 है यह radius r यह vr यह vr तो जब circle sorry जब आप square को डो करोगे फिर तो वो इस type से क्या करेगा sides को touch करेगा in points पर अगर यह आपका ellipse है तो ellipse के case में major axis और minus की length क्या होगी different होगी तो आप ellipse को इस type से touch नहीं करा सकते है यह इसका wrong diagram है तो इस case में क्या होगा देखो एक अपर अफली समझो ellipse इस type से ऐसे मलब इस type से अपन डागराम फोटा डो करेंगा यह angle 90 possible हो सकते है तो देखो क्या किया गया है इसको ऐसे बनाया गया डागराम को अपन को square को इस तरीकी से ellipse के बाहर बनाना है जिससे की क्या हो all sides की length क्या होने ची सेम होने ची square में तो देखो यह इस type से ड्रो करोगे तो यह इस question की according diagram हो गया अब दोबारा सुनो question क्या बोला गया था कि a ellipse is described in a square of silent root 2a then age तो दो कैसे करना question को एक चीज पढ़ी हूँ यह अपन ने कि यह square है तो square की यह angle क्या होंगे 90 आपकर यह square के angle 90 है तो अपन ने एक definition पढ़ी थी direct circle की direct circle का meaning क्या था कि किसी भी करके point पे perpendicular tangent का जो लोकस है वो always क्या होगा एक direct circle तो कोई यह पूछे की बताओ इस ellipse का बताओ direct circle तो बेटा इस ellipse का जो direct circle है वो in all four points से क्या होगा पास होगा क्यों क्यों कि इन points पे इस points के regarding यह दोनों जो sides है यह इस ellipse के लिए क्या tangent है और यह बहुत tangents are perpendicular to each other इसका meaning यह angle 90 है तो जो इस ellipse का जो direct circle है वो क्या होगा इन points से पास होगा तो first of all क्या करते है अपन equation of direct circle तो x square upon a square plus y square upon v square equal to 1 इसके equation of direct circle क्या होगी x square plus y square equal to a square plus b square अब आप क्या करते है इलिफ से a square b square की value put करो तो जैसी आप a square b square की value put करोगे तो क्या होगा square करते हो और क्या है तो a square minus 5a ध्यान दो a square minus 5a plus 6 आगे ठीक है यह अपने direct circle की question है अब देखो क्या बोला गया है square की side length कितनी root 2 है तो square की side length root 2 है तो ध्यान दो blackboard पे यह direct circle की radius होगी root of this part तो ध्यान दो जैसे light यह point यह light point भी है तो यह a b क्या है यह इस direct circle का diameter है तो a b इस direct circle का diameter है और इस square की side length किती root 2 है तो यह length क्या होगी a यह a और this a तो यह root 2 होगी इसका मतलब a b की length क्या होगी to a इसको o माल नेते है तो यह क्या है इस direct circle की radius है तो o a और o b तो o a कितना आ गया वो रो यह आ गया तो o a square equal to a square मतलब अपन ने ultimate किया क्या है यह जो square है इसके all vertex से क्या होगा इस ellipse का direct circle बेटा पास होगा तो अपने first of all direct circle की क्या लिखी equation और direct circle की जो radius है या इस direct circle का जो diameter है वो a b diagonal की length की क्या होगा equal square की diagonal की length की क्या होगा equal तो आप क्या करोगे तो o a क्या होगा radius तो o a radius is a तो o a square equal to क्या है A square और this is radius का square तो put कर दो उसको तो क्या है A square minus five a plus 6 equal to A square A square से A square तो A आगे 6 upon 5 तो बच्चे क्या करते हैं फटा फट से जिसको इतना लोजिक आता है तो वो बच्चे answer A equal to 6 upon 5 क्या कर देते हैं टिक कर देते हैं और उसमें देखो यह option भी गिवन है 6 upon 5 है first option वट एक बात और सुनू ना यह जो equation given है अगर ellipse की equation है तो ellipse की equation में condition क्या होगी this part is positive this part is also positive तो क्या होगा A square minus 7 is positive तो क्या जाएगा mode A की value root 7 से greater root 7 का मतलब 2.something वट यह value 1.something है इस लिए इस A की value को select नहीं करना है तो इसका fourth option ticker होगे no such A exist ठीक है क्योंकि A को 6 upon 5 let करोगे आप इस case में यह ellipse की equation को represent नहीं करेगा जब A को आपन 6 upon 5 put करेंगे बेटा तो यह बन जाएगा आपका क्या hyperbola ठीक है तो इसलिए wrong answer इसका तो इसका fourth option आपको tick करना है ठीक है चलो उसके बाद एक को next question यह थी question था हां second question में क्या वो लगया है if maximum distance of any point on the ellipse यह आपको एक ellipse की equation given है तो क्या वो लगया है इस ellipse पे कोई भी एक point है और बेटी point उस point की its case center से distance r है दोबार सुनो if the maximum distance of any point on the ellipse of this part from its center v r then r equal to तो देखो कैसे करना चाहिए question को सुनो देखो जैसे लेट question ने अलएड़ी बोल दिया कि यह ellipse की equation है और चलो आप भी check कर सकते हो अगर यह ellipse की equation है तो condition क्या होती है h square minus ab की value क्या होनी चीए less than 0 और वो आएगी समय क्यों कि h का मतलब x में की coefficient का half तो कितना है 1 1 square minus 2 into 1 is 3 आ तो यह true आ गया ना इसका मतलब यह ellipse की equation के मिले चलो यह पता चले गया कि ellipse की equation है अब क्या वो लगए जैसे लेटी ellipse से इस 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 पे कोई भी एक point पी इस point की इसका center मेंने ओमाली रफ ली है तो यह op distance r है तो यह कह रहा है कि बताओ r की maximum possible क्या हो सकते है तो first of all क्या करें आप question में यह जो ellipse की question given है इसको simply figure के बताओ कि इसका center क्या होगा basically उसके बाद देखते है तो देखो यह आप समने पढ़ा होगा जब भी आपको second degree का curve given हो क्योंकि second degree का curve है वो pair of state and equation हो सकती है अगर delta उसका 0 है और delta अगर उसका इसका वन टाइम तो क्या करोगे एक सकती है इसका वन टाइम तो क्या करोगे एक स्केर एक स्पेक्ट्र में differentiation और one time करोगे y के एक स्पेक्ट्र में differentiation as x as a constant तो देखो क्या लेखोगे differentiation with respect to the x as y is constant आप इसका x के एक स्पेक्ट्र में करो differentiation y को constant let करते हुए तो देखो x square का क्या होगा 2x y square का 0 अटाओ plus 2 y तो constant है x का one आगया equal to 0 तो इससे क्या आगया x plus y equal to 0 ये लो फिर एक बार क्या करोगे इसी second degree curve का y के रेक्सपेक्ट में करो differentiation as x as a constant y के रेक्सपेक्ट में करना x को constant let करते हुए तो क्या होगा देखो तो x square का क्या होगा जीरो प्लस इस वार 2y square का 4y plus इस वार 2x आपका constant है तो y का one हो जाएगा y के रेक्सपेक्ट में equal to 1 का 0 तो इससे आ गया इसकी मेजर एक्सिस और माइन एक्सिस आर नोट x-axis and y-axis इसकी जो मेजर माइन एक्सिस वो x-axis y-axis नहीं है वाट उसका center 0-0 है ना तो एक काम करो अपनको रफ्ली डाइगा मनाना यह इसका बन गया एक ellipse ठीक है यह ellipse का क्या वो लगया वो अब क्या वो लगया इस इस पर कोई भी एक arbitrary पॉइंट पी है इस पॉइंट पी की सेंटर से डिस्टेंस आरे तो बताओ आर की maximum possible value क्या हो सकती है तो देखो क्या थी में इस कुश्चन को करने की बहुत सिंपल सा option है क्या करो यह लेट x-axis है आपकी यह लेट आपकी y-axis है तो एक काम करते है न आप यह लेट करो कि लेट इस op सिगमेंट का x के साथ एंगल ठीट है और यह अगर 00 है तो बेटा आप समने parametric form पड़ी होगी polar form सोरी स्टेट लाइन में स्टार्टिंग में यह एंगल ठीट है यह दिस्टेंस आ रहे है तो op की डिस्टेंस आ रहे है यह एंगल ठीट है तो अब अब क्या करें दिस्टेंस यह पॉइंट पी क्या होगा एलिप्स पे लाही करता है पॉइंट पी आर कोस्ट थीटा कोमा आर साइन थीटा लाइन एलिप्स तो इसमें पुट कर दो तो क्या जाएगा आर स्क्वार कोस स्क्वार थीटा प्लस टू आर स्क्वार साइन स्क्वार थीटा प्लस टू आर स्क्वार साइन कोस इक्वल टुगा देखो इन सम्में आर स्क्वार तो को मना गया तो तू एस सी को लेख सकते हैं साइन टू टीटेट है यह लोग अब एक काम करना आपको आरस पर की वेक्षी मेली चीट इसको डिवाड़े में लेकर जाओ ना वह देखो इसको थोड़ा सिंप्लिफे कर दो पहले हैं आप साइन कॉस सकρο साइन सका तो बना गया बचा कूंण एक साइन सका ठीटा और साइन सका ठीटा को लिख सकते हैं सकते हैं 123 वाई 2 प्लस साइन अव टीटा ठीक है अब देखो यह जो टिक्नीमे हर्ट है इसकी रेंज आपको करने ही कैलकुल है ठीक है इसको रेमूट तो इससे क्या गया देखो 2 LC मिलेके इसको सोल कर दो 2 LC मिलोगे तो इदर चला गया तो क्या रहे गया R square equal to 2 upon सुनो यह 2 से multiplied 2 और 1 3 आ गया और यह 2 इस से multiply तो क्या गया है 2 sin 2 theta minus cos 2 theta plus 2 sin 2 theta minus cos 2 theta अब इतना आने के बाद देखो R square की क्या चीए maximum value तो R automatic maximum होगा तो Hollis R की maximum value चीए तो क्या करोगे इसकी range depends on this part तो इसकी कौन सी value put करोगे maximum क्यों आपको बता नहीं है इसकी maximum distance maximum distance of any point to be this part तो इसकी maximum distance के लिए this upon minimum तो इसकी minimum distance चीए तो बेटा a cos theta plus b sin theta की minimum value क्या होती है minus की root a square plus b square तो क्या put करोगे 2 square 1 sorry 2 square square 4 plus 1 तो यह आगे 2 upon 3 minus root 5 ऐसे करना है तो R की maximum value क्या होगे इसका लेलो इसका root तो यह सारा पार्ट की समय जाएगा बलो root के अंदर तो 2 upon 3 minus root 5 तो root 2 upon this part तो इसका third option आपका correct होगा ठीक है ठीक सा question है तो इसको को दो तीन step में करना था पहले center check करो फिर ellipse को draw करो फिर उस पर point P let करके आपको polar form की एल्फ से question को करना ज्यादा simple था ठीक है चले उसके बाद एको question number 3 में क्या करना है वेटा the eccentricity of the konek represented by of this part यह एक second degree का कर्व है जो एक कोनेक section को क्या करता है तो बता उसकी centricity जाओगी तो दो चलो इसको एक बार चेक करते कि विच कोनेक section hundred percent जब centricity की बात ही तो इसका delta क्या रहा हूँ और नो जीरो वो करके देखने ना हो जाएगा आप यह कि देखो कि इसका h square minus a b क्या होगा है एच का मीनिंग xy के coefficient का हाँ तो यह तो इसमें है नहीं xy तो 0 आ गया माइनस a का मीनिंग x का coefficient sorry x square का और b का मीनिंग y का coefficient तो बेटा यह आ गया वान तो h square minus a b अगर positive आता है तो वह equation किसकी होती हाइपर बोला की अब अगर यह हाइपर बोला है तो इसका fourth option और first option तो ही नहीं सकता न क्योंकि हाइपर बोला की centricity हमेशा क्या होगी one say greater तो यह तो second option correct हो सकता है third option पट आपन को check तो करना ही पड़ेगा तो आप क्या करना है देखो इस second degree का जो curve given है यह हाइपर बोला है तो इसको अपन हाइपर बोला की format में convert करते हैं तो देखो क्या option है उसका x square minus 4x इसको बनाओ perfect square x square minus 4x प्लस क्या करो perfect square के लिए जो x का coefficient है उसके half का square add करो और सब्टेट तो इसका coefficient क्या है minus 4 का आदा 2 का square 4 add करो और सब्टेट सिमिरली second और fourth term में माइनस को मुल लो पहलें तो y square minus क्या गया 4y again y के coefficient का आदा add करो सब्टेट करो square और equal to में क्या आगया 16 तो देखो यह तीनो term तो क्या बनाती है x minus 2 का whole square minus 4 को लग कर देना और यह आगया minus y minus 2 का whole square तो दोगो this part this part minus 4 plus 4 cancel out equal to क्या आगया बलो 16 चाहो तो 16 से डिवाइड कर सकते हो तो क्या बनी गया x minus 2 का whole square upon 16 minus y minus 2 2 का whole square upon 16 equal to 1 तो अगर आप इसको capital X को capital Y मानते हो तो किसकी question होगी capital X square upon 16 minus capital Y square upon 16 equal to 1 तो क्या है यह हाइपरवोला की question है और इसमें A square और B square दोनों से मतलब A equal to B है तो अपन ने पढ़ा हुआ है कि हाइपरवोला की question में अगर A और B दोनों equal हो तो it is become rectangular hyperbola यह क्या मझे जाएगा वहलो rectangular hyperbola और बेटा रेक्टेंगुलर हाइपरवोला की centricity क्या होती है यह always root 2 तो इसका second option correct होगा ठीक है तो इस step से question गूप लिए गया है उसके वाद देखो question number 4 is the second degree curve of this part 5x minus 1 square plus 5y minus 1 square equal to this part is represents an ellipse then lambda यह जो second degree का curve है यह अगर ellipse को represent करता है तो बताओ lambda की value क्या होगी तो देखो यह जो ellipse की देखो इससे जो previous question था उसमें तो जो second degree का curve था वो तो किस format में था ax square plus 2hxy plus by square plus 2gx plus 2a by plus c equal 0 जब भी second degree का curve है उसको represent करने के दो option है एक तो normal general equation है उसकी उसमें अगर आपको कोने section को चेक करना है तो उसमें दो बाते चेक करोगे एक डेल्टा चेक करोगे एक उसमें h square minus ev की value आपको चेक करनी है इतना चेक करने के बाद देखो आगे क्या करना है एक तो क्या कि second degree का general curve आपको given है तो आप डेल्टा और h square minus ev से उस ellipse को चेक करते हो ठीक है और ellipse या hypervola या up to paravola को चेक करने के बाद उसको अपन standard format में convert करते है ठीक है और अपने जो syllabus में है बेटा वो standard hypervola ellipse और paravola ही mention है ठीक है ना जैसे अपने previous question में उसको proper standard format में क्या किया था convert otherwise second degree की general equation will we not convert into standard ellipse paravola hypervola तो उसको अपने solve करें नहीं पाएंगे ठीक है ना वो है नीए अपने से लिवस के अंदर तो एक तो यह बात जाना के एक आपके पास ellipse paravola hypervola की जो question है उसको final करने का एक second option using y definition तो अपने एक बात पढ़ी हुई है कि कोनेक section की definition क्या है कि एक ऐसे point का locus जिसकी एक fixed point alpha, beta से distance और point की एक line से perpendicular distance का ratio क्या हो constant हो मतलब sp upon tm equal to constant उस constant को बोलते centricity तो यह कोनेक section को reference करता है तो क्या है इस point को अगर आप xy लेट करता हो px,y तो यह equation क्या होगी देखो x minus alpha का square plus लिख देते हैं चलो x minus alpha का square plus y minus beta का square equal to e से multiply करता हो इसको pm को pm का मतला इस line को लेट करता हो आप lx plus my plus n equal to 0 तो इस point की line से distance क्या होगी line को पुट कर दो point को पुट कर दो line में अपोन root आएगा उस पर लगाते है भी लोको लेकिन जब इदर सी root अटाऊगे तो उस पर क्या लगा दो इसी format को follow करती है तो इसको convert कर देते हैं तो देखो first of all x का coefficient y का coefficient 1 होना चाहिए तो 5 कॉमल यह दोनों में से तो क्या गया 25 बार आ गया तो 25 कॉमल लोगे तो अब देखो यह जो line है इसको सी format पे लेखो न क्या थी वो lx plus my plus n का square upon a square plus b square मतला l square plus b square क्या गया 3x plus 4y minus 1 का square upon l square plus m square तो यह जाएगा 25 तो 25 से इसको multiply डिवाइड करो तो जब डिवाइड करोगे और multiply करोगे तो multiply वेला पार्ट इससे क्या होगा cancel out तो एक कौन सी format में देखो x minus alpha का square plus y minus beta का square equal to e square of this part मतलब यह इसकी centicity है तो e square पर कितना आ गया lambda minus 1 का square अब इसी के बात थोड़ी इसमें गलती कर देते हैं यह क्या होगा इसका lambda minus 1 का mode not lambda minus 1 इसका रूट लेने पर mode लगाते है ठीके न अब क्या वो लगया this represent and ellipse तो ellipse की centicity क्या होती है 07 यह लो तो इसकी value क्या होगी 0 से greater 1 से less तो क्या होगा यह value 0 से greater तो हमेशा होगी न वाट lambda not equal to 1 क्योंकि lambda को 1 लेलोगे तो 0 बन जाएगा तो lambda 1 इटा दो क्या गया यह lambda minus 1 का mode less than 1 mode x less than a है तो x क्या होगा minus a से तो इसको सौर करने पर क्या आ गया वो लो लेम्दा माइनस 1 इस लाइज बिटें माइनस 1 से प्लस 1 माइनस दो लोगे तो 0 आ गया है और यह क्या आगया वो टू तो लेम्डा की वेलू 0 से 2 होगी इस वर्ट उसे में 1 को इंकिलूट नहीं करना है तो देखो इसके अकोडिंग इसका करेक्ट ओप्शन होगा था नौट फस्ट बच्चे फ़स्ट ऑफ्शन टिक कर देते ठीक है न तो इस टाइप से इस कुश्चिन को सौल करना है तो देखो उसके बाद पना आगे बढ़ते बिटा उसके बाद देखो कुश्चन नमर फिप्टे जा दी एलिप्स फोर एक्स स्क्वार प्लस नाइन वाई स्क्वार इक्वल तो 36 एंड धी इपरवोल अफ इस पार्ट इंटर सेक्ट ए राइट एंगल यह एलिप्स और यह एपर वोला एक दूसरे को राइट एंगल पर क्या क्लिकी कुश मता नहीं है जो इन कर्व के इंटर स्क्वार पास होते हैं तो देखो फर्स्ट अफल तो इस पर करना क्या है यह एलिप्स और आइपर वोला आपके राइट एंगल पे कट करते हैं तो उसकी हेल्प से अपन फर्स्ट अफल इसमें A स्कॉर की वेली को इसको याद रहें इसको डराइब भी कर सकते हैं जब भी यह बोला जायें कि एक इलिप्स एक हाइपर वोला को राइट अंगल पे कट करता है तो इसका मीनींग इसे लिप्स की फुकाय Kो इस हाइपर बोला की फुकाय के क्या कर दो equal तो automatically A की value find out हो जाएगी तो देखो मैं आपको procedure बता देता हूँ इसको 36 से डिवाइड कर दो तो क्या गया X square Y 9 plus Y square upon 4 equal to 1 तो इसकी फुकाय क्या होगी plus minus A, 0 यह लो A तो 3A और SNT CT का formula root of 1 minus B square upon A square जाएगा root 5 by 3 तो A root 5 by 3 A कितना 3E तो 3E करने पर क्या जाएगा plus minus root 5, 0 यह लो यह आपकी ellips की set की फुकाय है फिर आप hyperbola के लिए क्या करोगे इसको भी standard format में convert तो 4 से डिवाइड करो तो क्या आगये X square upon 4 और upon में A square भी लगा दो चलो minus Y square upon 4 equal to 1 तो यह आपका hyperbola है तो hyperbola की भी फुकाय क्या होगी बोलो again plus minus A, 0 इसकी centricity का formula क्या होगा root of 1 plus B square upon A square ठेक है ना इसको लिख देना आप अपने according तो 4 upon this part तो क्या जाएगा है A square आगया है लोग एकी value क्या होगी 2 upon A तो इसकी फुकाय क्या होगी F equal to plus minus 2 upon A root of 1 plus A square इस value को आप क्या करना root 5 की equal कर देना ठीक है X coordinate को X coordinate की equal तो क्योंकि Y coordinate तो इसका क्या होगा 0 जैसी इसको करोगे आप तो बेटा आपको A की value मिलती है 2 क्या जाएगा से A equal to 2 और देख रहा है वो देखो न एक को 2 लेने पर क्या आगये रूट 5 यह 2 से 2 cancel out A2 आगया तो आपके पास hyperbola की exact equation find out हो चुकी है अब देखो आगे क्या करना है ठीक है तो इक hyperbola की क्या करोगे equal to automatically जो variable है उसकी value find out हो जाएगे ठीक है न तो A क्या आगये से 2 after that देखो आप क्या करना है इसको लिखते है एक बार 4x square plus 9y square minus 36 equal to 0 यह आपका एक curve है S1 hyperbola sorry ellipse second curve क्या है A again 2 है तो क्या आगया है 4x square ध्यांदो blackboard पे minus y square minus 4 equal to 0 यह आपका second curve है लेट S2 अब कुश्चन है क्या बोला जाए इन दोनों कर्व के intersection points है जब आप इन दोनों के diagram को proper x-way plane पे draw करोगे बेटा तो ऐसे होगा यह hyper ellipse है और यह hyperbola तो यह 4 इसके intersection point है इन all four points से कौन pass होता है एक circle और देखो यह दोनों जो diagram है यह coordinate axis के about symmetric है ऐसे अगर यह axis के about symmetric है तो बेटा इन चारों point से जब circle pass करोगे तो इसका center क्या होगा 00 only आपको radius चेक करने तो इसके दो option है एक option तो क्या है इन दोनों करवों को solve कर दो आप देखो यह दोनों कॉफिन से मैंना तो इसमें से को minus कर दो आप तो सीधा y आ गया y आ गया तो x की value तो यह point मिल जाएगा और यह जो distance है क्या होगी इसकी radius तो जब इसको solve करोगे तो यह radius आती है रूड फाइव करके देखे लिए गर पे आप तो अगर यह distance रूड फाइव है आर रूड फाइव है तो क्या होगी x स्कॉर पर y स्कॉर इक क्योंकि इसका सेंटर जीर हो जीर है एक option तो यह है आप क्या करो इंटर स्कॉर पॉइंट को फाइंड और देखो second option क्या यह भी बहुत अच्छा option है यह आप समने पड़ा हुआ है two curve के intersection से पास होने वाले कर्व की कुछिन क्या होती है family of conic section s1 प्लस lambda क्या करना है इन दोनों कर्व के intersection से पास होने वाले कर्व की कुछिन क्या होगी s1 प्लस lambda ऐसा नहीं कि दोनों सर्किल होने चाहिए वो कोई भी कर्व हो सकते हैं तो इन दोनों कर्व की वेर्यू पूट कर देना असमें और पुट करने के बाद इस कर्व रिप्रिजेंट दी सर्किल अगर यह कर्व क्या करता है सर्किल को रिप्रिजेंट तो coefficient of x square equal to coefficient of y square आप क्या करोगे x square के coefficient को y square के coefficient के equal कर देना तो equal करने के बाद इससे lambda की value automatically जितना मेरे को पता है वो शायद वन आती है sorry क्या आती है बोलो lambda की value आपको one find out हो जाएगी तो इस type से कुछन को solve करना है ठीक है ना तो एक simple सा question है तो कर सकतो तो मेरे अकुर्ण यह भी अच्छा सा option है ठीक है ना फैमिली ओफ सर्किल स्या फैमिली ओफ को उसके बाद next question देखो question no.6 में क्या करना बेटा पड़ो सभी देखो question no.6 में बोला गया अपन से the family of curve देखो the family of curve which intersect the family of rectangular hyperbola xy equal to c square orthogonally एक family of curve इस xy equal to c square को orthogonally cut करता है तो बताओ वो फैमिली ओफ कर्व क्या होगा family of parabola family of circle family of ellipse और family of rectangular hyperbola तो देखो इसका meaning समझो आपको एक rectangular hyperbola given है यह तो given अब क्या हो लगे है एक family of member है जो this part को क्या करता है इंटेसर करता है angle 90 पे तो बताओ इस family of curve की equation क्या रही होगी तो देखो इसमें थोड़ा सा अपन को differential equation का यूज करना है और तो गोनली की condition लगाते है जब भी आपको कोई भी curve given हो और उसके orthogonally curve को क्या करना find out तो उसका method क्या है आप first of all उस curve का करो एक्स के एक्सपेक्ट में differentiation तो क्या जाए गए एक्स वाई का डी वावाई डी एक्स प्लस वाई एक्स का वन इक्वल टू differentiation करने के बाद given curve का differentiation करने के बाद आपको इस given curve के orthogonally curve की equation चाहिए इसका meaning क्या देखो इस point पे इसका स्लोप अगर डी वावाई डी एक्स है और यह angle 90 तो इसका स्लोप क्या होगा minus के डी एक्स अपॉन डी वाई तो आप क्या करो बेटा इस curve की equation given है इस curve की equation लेके आरे हैं तो आप क्या करो इस differential equation में डी वाई डी एक्स को रिप्लेस करोगे minus dx upon dy से तो वो क्या होगी उसके orthogonal curve की differential equation आपको find out हो जाएगी तो इसमें put कर दें तो क्या जाएगा बोलो minus x dx upon dy plus y equal to 0 dy से multiply करो तो जैसे x dx minus dy equal to 0 दोनों तरब integration कर दो उसका तो क्या आगया है x square upon 2 minus y square upon 2 equal to c लगा दें तो यह आगया x square minus y square equal to 2c तो यह क्या है यह c कुछ ही हो सकता है तो यह rectangle hyperbola की equation है और एक बास सुनों किसी के mind में ऐसा आ रहा होगा हाँ इसमें लिख देना already और यह x y equal to c square तो c इसमें 0 होगा नहीं होगा यह इसमें understood है कि c इसमें 0 नहीं है और c 0 नहीं है तो इसको 0 0 satisfy नहीं करेगा क्योंकि इसमें doubt ही हो सकता कुछ बच्चे बोलेंगे सरे काम करो ना c को 0 मानलो इसमें c1 लिख दो सको यह लोग को c इसमें आ रहा तो अगर c1 को 0 माना तो यह क्या होगी यह दो line की equation मन जाती है यह two lines की equation क्या बनेगी two lines की equation मन सकती है तो इसका answer family of pair of इस्टे डेन भी बूल सकते हुआ वर्ट जब c1 में 9 0 है तो क्या होगी यह मैंशा x square minus y square equal to constant तो यह क्या है यह rectangular hyperbola की equation है ठीक है न तो इस given rectangular hyperbola के ortho gonali जो कर वह है वो भी क्या होगा rectangular hyperbola family of rectangular hyperbola तो इसका fourth officer correct है तो इस type से इस question को करना है ठीक है चलो उसके बाद देखो question no.7 पढ़ो उसको the eccentric angle of a point on the ellipse of this part इस ellipse पे एक point है उसका eccentric angle आपको करना find out at a distance of 5 by 4 unit from focus of the positive x axis is मतलब इस ellipse पे एक point है उस point का क्या बताना है eccentric angle जिसकी इसके फुकाय से distance कितनी है 5 by 4 वो जो फुकाय वो कौन सी है positive x axis वाली let करनी है आपको तो चलो करते हैं तो चलो एक पर roughly diagram देखलो उसका आप यह ellipse है यह major axis है यह 4 और यह minor axis है तो यह आपने बना दिया बोलो इसका ellipse ellipse draw करने के बाद आप देखो आपको आगे करना क्या है इस ellipse पे कोई भी एक point P है इस point P का बताना eccentric angle जिस point P की इसकी जो positive हुकाय है s इससे distance गिए आपको s equal to 5 by 4 तो देखो इस question में क्या करना है बहुत simple सा question है आप क्या करो इस point P को let करो parameter form में क्या a cos theta तो क्या जाएगा यह बोलो 2 cos theta, b sin theta is root 3 sin theta यह point P आ गया और फोकाय क्या होगी इसकी a e,0 a s में 2 है और s n t c d का formal root of 1 minus b square upon तो यह 1 by 2 हो जाएगी मतला ultimate 1,0 आ गये लोग पी पता है focus आपकी आचुगी 1,0 तो s पी distance क्या होगी 2 cos theta minus 1 का square 2 cos theta minus 1 का square plus this minus 0 का square तो 3 sin square theta equal to 25 by 16 अब क्या करना सुनो जो options given cost की term में given है तो आप squaring open करने के बाद इसको completely cos theta में convert कर देना और convert करोगे तो solve करने पर beta से cos theta की विलो हो जाती ही 3y4 तो cos theta 3y4 आ गया तो फिर theta क्या होगा cos inverse 3y4 ठीक है तो इसका first option ही correct होगा तो इस type से इस question को solve करना है तो लिख लो इसको चलो तो एक simple सा question दा उसके बाद देखो question no.8 क्या हो लगे एन एकुलेटर ट्रेंगल इसक्राइब इसक्राइब इन दी पैरावोला y square equal to 4a x such that one vertex of this triangle coincide with the vertex of the पैरवला मतलब इस एकुलेटर ट्रेंगल का जो एक वर्टेक्स है वो इस पैरावोला का वर्टेक्स लेट करना आपको चलो लेट कर लेटें दें साइड लेंट आप इस ट्रेंगल इस तो आपको इस ट्रेंगल की साइड लेंथ करने ही find out तो देखो कैसे करना है कि चलो फर्स्ट अफ आपने इसका प्रॉपर डाइगरम परते हैं यह लेट एक्स एकसे से हैं यह यह एकसे से हैं पैरा बोला गिए आपको y square equal to 4x ठीक है अब देखो इसमें कुछ बच्चों को confusion है वो समझो पहले क्या हो सकता है ट्रेंगल इक ऐसा बोला है equilateral जिसका एक वर्टेक्स तो 00 मानना ही मानना है तो देखो यह triangle मान लिए इसका o a और b अब थोड़ा इसमें देखना कि doubt क्या हो सकता आपको यह triangle है आपका equilateral पहली बात तो देखो यह जो पैर वोला है यह x x इसका बाउट समेट्रेक्स जिस टाइप का diagram ऊपर है वैसे नीचे तो अगर आपको triangle मानना है equilateral तो देखो दो उसने एक side ऐसे मानो फिर इसकी image लो इसमें तो एक side ऐसे मानो तो यह दोनो side equal है और यह side भी आपकी equal है अगर आप diagram symmetric लोगे this part तो फिर यह angle 30 है तो यह भी 30 है कुछ बच्चे सोच रहे होंगे सा diagram ऐसा लोना आप क्या देख केता है आपको ऐसे यह रफली डाइगराम तो यह diagram feasible नहीं हो सकता क्यों क्यों कि जब यह diagram आपका symmetric है तो यह length और यह length कभी equal हो नहीं सकती न तो डाइगराम इसका क्या होगा symmetric तो इसका clear diagram यह लेना आपको यह angle 30 है तो नीचे वाला angle भी क्या होगा बोलो 30 अब आपको side length बताने है तो side length को माल लेते हैं अपन आर यह सारी distance आर होंगी आपकी तो देखो बहुत simple सा concept है यह x axis है यह way segment है way segment का x के साथ angle कितना है 30 यह angle 30 यह distance आ रहे है तो मैं point A को polar form से क्या लिख सकता हूँ आर कोस ठीटा कॉमा आर साइन था तो बेटा से point A आ गया आर कोस 30 कॉमा आर साइन 30 यह point A आ गया और point A लाइज ऑन दिस पैरावोला जैसी आप इस point A को पैरावोला में पुट करोगे तो answer आ जाएगा आप पनको आर ही तो पता ना है तो इस point A को पुट कर देना तो आर की ही वे दू find out हो जाएगी तो जैसे इसको तो आपका fourth option जाएगा एट ए रूड थी तो इसमें polar form की यह से करना ज्यादा सेंपल है और भी options हैं आप क्या को इस point A को माल लो parametric form में A T1 square कॉमा 2 A T1 let करो let करने के बाद यह distance आ चुकी अपने पास Y axis यह X coordinate होगा उसका 10 30 की value लगा देना तो उसकी help से भी अपन T1 की value find out कर देंगे T1 आ जाएगा तो distance formula से होगे distance find out कर सकते हैं ठीक है तो काफी सारे options है वाट यह better option है pull or form उसके बाद एको question number 9 थे length of the shortest normal code of the parabola y square equal to 4AX यह एक regular question है और इसका answer आपको पता होना चाहिए अदरवाई यह बहुत lengthy question है ठीक है जान लगे क्या बोलागे y square equal to 4AX जो parabola है इसकी जो normal code है उसकी minimum length क्या हो सकती है समझो पहले question को यह लेट एक parabola y square equal to 4AX यह इसकी लेट एक code है और question बोलागे this is a normal code normal code का मीनिग यह इस point पे यह point पी लेट कर लेते हैं यह इसका point क्यों है यह normal code है इसका मलद यह angle line T होगा तो यह जी normal मानूँ आप इसको यह normal का मतला normal code बोल सकते हैं तो यह normal code तो पहली बात तो पहरगोला में normal का concept क्या है कि लेट यह point आपका T1 है मलदा AT1 square,2AT1 और normal point P पे normal again parabola को point Q पे cut करता है इसको T2 बोल देते हैं तो अपन ने एक relation पढ़ा हुआ है T2 equal to minus T1 minus 2 upon T1 this is remember this इसको याद रखें कि one point पे normal again parabola को T2 point पे meet करता है तो देन T2 equal to minus T1 minus 2 upon T1 एक तो यह बात यह वाली या line याद रखें इसके बाद आपको PQ की जो length है तो जब आप इन points को length करोगे A T1 square, 2 A T1 A T2 square, 2 A T2 तो आप distance find out कर दोगे इसकी root of this part कि distance find out करने के बाद क्या होगा root atomicly इसको एक काम करना scoring कर देना scoring करने के बाद इस distance को माल लेना Z जो भी होगी A T1 minus A T1 square minus A T2 square का all square plus 2 A T1 minus 2 A T2 का all square इसको mini wise करना है क्या करना मुलो mini wise तो इसमें 2 variable T1 T2 तो आप एक काम करोगे इससे T2 की value इसके अंदर put कर देना T2 की value put करने के बाद इस Z का आप T1 के respect में करोगे differentiation क्या करोगे T1 के respect में differentiation differentiation जैसे आप differentiate करोगे तो आप उसकी help से T1 की value finite कर सकते जिससे यह Z क्या होगा minimum तो याद रखे कि कि किसी point पे normal अगर again point q पे meet करता है तो यह relation और उसके बाद इस PQ जो code है इसकी length अगर minimum है तो बेटा T1 की value हमेशे root 2 आती है plus minus root 2 T1 की value क्या आती है sorry root 2 आती है क्या थी है T1 की value root 2 T1 root 2 आ गया तो T1 की value put करने के T2 आपको मिल जाएगा minus k2 root 2 ठीक है याद रखें कि sort test और याद करो कि sort test normal code के लिए T1 हमेशे root 2 होता है बेटा sort test normal code के लिए T1 हमेशे क्या होगा root 2 तो T1 root 2 आ गया तो T2 की तरह मिल जाएगा इसको put करने पे minus k2 root यह लो तो point peer q आ गया तब distance formula से PQ distance को finite कर सकते हो तो जैसी आप इसको calculate करोगी बेटा तो इसका third option answer आ जाएगा ठीक है तो इस टाइप से question को solve करना है तो यह ठीक ठीक सा question है तो इसको रिमेंबर देश यह प्रपर्टीजें को याद रखें आ उसके बाद एको question number 10 थे जा यह ठीक ठीक सा question है पढ़ो उसको एक बर क्या बो गया है दी एडिसेंसी फिगर एपैरावला है ड्राउन टू पासिंग थूदी वर्टेक्सेज बी-सी एंडी एक पैरावला गिवन है डाइग्राम में जो बी-सी भी-सी-डी-पॉइंट से पास होता और एप आपका इस पार्ट है तेन focus of इस पैरावला है इस पैरावला क पोईंट यह आपको गिवन है 2,1 और यह पोईंट सी गिवन है 2,3 देखो यह एंजil का डाइगोनल है इसकवड इसका और कि यह थी एक पैरावल एकिस ना、、esz क्योंकि एसका सेमिएन X coordinate इसका same है तो AC क्या होगा parallel to the Y axis इसका मतलब क्या हुआ यह जो parabola है इसकी जो axis है वो क्या parallel to the Y axis है ऐसे यह parabola इसे बना दिया वन रफली इस parabola की जो axis है वो क्या parallel to the Y axis तो यह parabola क्या होगा vertex होगा C2 को मत रही अगर यह parabola का vertex है और यह पैरावोला क्या? डाउनवर्ड पैरावोला. तो आप क्या एलेट करते हैं? पैरावोला की कुछिन क्या होगी? लेफ्ट वर्ड राइट पर में तो मानते हैं y² एक्स और अब वर्ड और डाउनवर्ड में क्या मानते है? x² एक्स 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 लेट करोगे shifting of origin की help से तो क्या होगा कि let equation of parabola is क्या बोलो x-2 का whole square equal to lambda मानलो 4A मानलो no problem into x-3 का whole square यह आपका आगया parabola अब first of all तो आप sorry यह भाई है first of all तो पन lambda की value funded करते हैं तो तो उसके लिए क्या concept है ध्यान दो अगे मिले गोड़ पर यह अगर square है तो इसका midpoint होगा तो midpoint क्या जाएगा 2,2 अब देखो यह जो ac की length है कि क्या होगी इस diagonal की length और उसकी length भी सेम होगी तो यह 3 यह 1 है तो यह length 2 है तो यह 1 यह 1 यह 1 यह सारे के सारे बने तो एक बार बताओ यह point है आपका 2,2 और यह distance 1 है ऐसे समझो यह point तो था c यह था आपका a और यह इसका midpoint आगे 2,2 और यह इसका second diagonal है आपका यह distance 1 है तो फिर यह point कितना जाएगा 1,2 अरे यार इसका y कोड़ तो समेशा 2 होगा यह distance 1 कम कर दो ना तो 1,2 आ गया इसका meaning point B आ गया आपके पास 1,2 और यह जो parabola है यह point B से क्या होगा पास तो इस equation को आप क्या करना 1,2 से करा देना पास जैसी 1,2 पूट करोगी तो कितना आ गया देखो एक बार 1-2-1 का स्कॉर इजवन इक़ल टू लेम्दा लेम्दा इसोरी स्कॉर अटादोस पैसे 2-1 लेम्दा आ गया मानस की बनीज़ो तो आपके पास parabola क्या आ गया एक जेक्टली X-2 का all square equal to minus 1 Y-3 तो इसका इसकी फुकाए चीए तो इसको एक काम करो ऐसे मानलो ना x square equal to minus k4a y, तो x square equal to minus k4a y, इसका diagram कैसे होता है, इसकी फुकाय क्या होगी, 0, minus a, तो इसकी फुकाय आ चुकी है, 0, minus a, 0 का मतलब capital x 0 है, और capital y कितना minus a, a की value कितनी है, 4a equal to 1 तो a आ गया बन वाई, 4 yellow, capital x को क्या लगोगे, x minus 2, तो x तो आ जाएगा इसका 2, और capital y क्या होगा, y minus 3, तो y आ गया, 3 minus 1 y, 4, 3 minus 1 y, 4 क्या जाएगा, 11 y, 4, तो इसका focus आ गया है, 2, 11 y, 4, है कि ऐसा कोई option, 2, 11 y, 4, हाँ, तो इसका देखो, second option correct होगा, ठीक है, देख, simple सा question था, दोबारा सुनो क्या किया, यह point given है, यह point given है, यह line क्या parallel to the y axis, तो इसका यह vertex आ गया, vertex पता है, यह diagram downward parabola है, तो इसकी question क्या होगी, parabola let कर सकते हो, x minus 3 का square, sorry, x minus 2 का square equal to lambda times of y minus 3 का, y minus 3, उसके बाद अपनको lambda की value चीए, तो अपने यह point find out किया, यह length 1 है, तो 1 कम कर दो x में से, तो point B आ गया, 1,2, इस point को आपने जब parabola में put किया, तो lambda की value आ चुकी, यह minus 1, जब parabola आ गया, तो अपने उसका focus easily find out कर सकते हैं, चलो उसके बाद देखते है, question number 11, देखो question number 11 में क्या बोला गया है, from a point Q on the circle, axis का पर y square equal to a square, perpendicular qm are drawn to the x axis, find the locus of point P, divides qm in ratio 2, ratio 1, तो चलो एक बार इसका proper dagger मनाते हैं, xy plane पर, देखो, यह y axis है, यह let x axis है, यह आपने circle बनाए, जिसका center 0, 0 है, radius यह है, अब क्या बोला गया है, इस पे point let करना, आपको q, इस point q से आपने इस पे draw किया perpendicular, जो इसको point m पे meet करता है, ठीक है न, find the locus of point P, इस qm पे point P है, जिसका क्या बता है न, locus, तो उसको क्या मानते है, जो qm को 2 ratio 1 में क्या करता है, divide, ध्यान लखे, पी, divide qm, तो q के साथ ratio 2 मानना, m के साथ ratio 1, तो बताओ, h point P का locus, तो locus के लिए क्लिए क्लिए है, point ph, k late किया, अब आपको h के और constant में लेके आना relation, तो देखो, point m और q find out करो पहले, तो एक काम करते हैं, इस circle पे, एक parameter form में point q late किया, में ने, क्या late करते हैं, a cost, r cost theta, r sun theta, तो इसकी radius यह है न, comma, यह अपन ने point q late किया, point q late किया, point m कितना होगा, a cost theta, 0, यह आ गया, a cost theta, 0, इस point P का, जो x coordinate h, वो तो क्या होगा, यह भी एक cost theta होगा, cable change किसम होगा, y coordinate में, क्यों, क्योंकि y coordinate क्या होगा, 2 ratio 1 में, तो 2 को 0 से multiply, 1 को a sin theta से multiply, तो क्या आ गया, k equal to below, m x 2 plus n x 1, तो m 0, 1, इस part तो क्या आ गया, a sin theta upon m plus n is 3, इन दोनों equation की help से आपको sin cost को element करना है, तो आपको h की में relation आ जाएगा, तो एक काम करो न, इससे sin theta की value क्या होगी, 3k upon a, 3k upon a आने के बाद, इससे आ गया, cost theta equal to h upon a, अब क्या करो, इन दोनों equation को scoring करके आप add करो, तो जैसी आप दोनों equation को scoring करके add करो की तो क्या आ गया, 9x square upon a square plus y square upon a square equal to 1, तो इसका beta first option correct होगा, तो question number 12 में क्या करना है, ठीक question है ये भी, find the distance from center of the point P on the ellipse of this part, क्या बोलागया इसका meaning, point, इस ellipse पेक point P है, इस point P की इस ellipse के center से क्या बताने distance, बता देंगे और क्या, whose radius makes angle alpha with x axis, radius makes an angle alpha with x axis, इसका meaning क्या है, समझो पहले, फिर question करता है, ellipse तो आपको given है, x square upon a square plus y square upon b square equal to 1, अब दो को इसमें ultimately बोला क्या गया है, ये ellipse है, इस ellipse पे कोई भी एक point P है, और ये lattice का origin है, तो इसमें जो line बोले गई है, कि ellipse पे जो point है, वो center के साथ, take one, sorry, उज radius makes an angle alpha, इसमें radius makes an angle alpha का meaning क्या है, इध्यान लखे, circle में radius अभी जानता हो आप, circle में तो radius का meaning क्या होगा, point की center से distance, और ये ellipse हो, या hyperbola हो, उस case में भी, इसके center को जब आप किसी भी point से join करते हैं, ये इसका radius, इसको radius बोलते हैं, क्या बोलते हैं बोलो, किसी भी point को उसके center से join करते हो, तो radius की तरह भी एप करता है, ठीक है, तो इसमें भी, जो OP segment है, ये इसका radius रेक्टर है, ठीक है, तो ये ही बोला गया इसमें, कि इस radius, मतलब OP segment X के साथ angle बनाता है, तो बताओ ये OP distance क्या होगी, तो देखो, बहुत simple सा concept है, अब इस question को करने का, क्या करना है, देखो, क्यों दो-तीन वार ऐसा कुछ ना आ चुका है, क्या बोला गया दोबार असनो, इस list पे any point P की center से क्या बतानी distance, when radius makes an angle alpha with X axis, इसकी जो radius है, वो X, X के साथ alpha angle बनाती है, तो ये OP की जो length है, ये इसका radius vector रेक तरीके से, तो एक काम करो ना, इस OP distance को R मालने, तो अपने को R बताना है, तो अपने ये पड़ा हुआ है, ये angle alpha, ये angle alpha, ये distance अगर R है, तो polar form से क्या लेख सकते हैं इसको, R cos alpha, R cos alpha, R sin alpha, अब क्या करोगे, अपने को R की value in terms of alpha, point P lies on these ellipse, इस point P को इस ellipse में put कर दो, तो क्या आ गया, R square cos square upon A square plus R square sin square upon B square equal to 1, देखो B square इदर, A square इदर, L C मुदर, तो क्या आ गया है, R square तो को मना आ गया, इसमें, तो ये आ गया, B square C square plus A square S square equal to A square into B square, जैसी आप इसका square root लोगे, तो क्या आ गया, बोलो, R equal to A square B square, किसका root A B आ गया, upon में आ गया, root of, कितना, A square sin square alpha plus B square cos square alpha, बस, ये इसकी distance होगे, ठीक है, तो O P distance आ चुकी है, A B upon, तो दोगो इसके according, A square sin square alpha, पहले B square cos square alpha, तो बेटा, इसका first option correct होगा, तो इस type से इस question को किया गया है, तो इस polar form को डंग से पढ़े हैं, ये बहुत useful part is cutting, चलो, उसके बाद देखो next question, question number 13 is, find the locus of, foot of the perpendicular drawn from center to any tangent to the ellipse of this part, क्या meaning है question का, find the locus of foot of the perpendicular drawn from center to any tangent to the ellipse of this part, इस ellipse के center से, ये ellipse कैसा है, standard, तो standard ellipse का center क्या होगा, 00, तो center 00 से, जब आप इस ellipse की किसी भी tangent पे क्या draw करोगे, photo perpendicular, तो उस photo perpendicular, h, k का क्या बताना, locus, तो देखो कैसे करना चाहिए, चलो, एक बार इसका रफ़ी डियागर्म दो करते हैं, देखो, ये light ellipse है, ये इसका center है 00, क्या बोले गया है, इस ellipse की, ये कोई भी एक tangent है, इस tangent पे क्या किया है, origin से आपने photo of perpendicular, इस point m, h, k का क्या बताना, बोलो, locus, तो दो को क्या करना चाहिए, बहुत सिंपल सा concept है, first of all, क्या आगरो, इस ellipse point मानलो, a cos theta, sorry, इससे भी कर सकते बटे, ये lengthy procedure मेरे according, इसमें sin cos को element कर सकते हो, बहुत ये lengthy method है, बहुत सिंपल सा concept, अब देखो, मेरे पास क्या है, आप let करो, कि let, equation of tangent, मैंने इस point p, equation tangent, let की y equal to mx plus c, ये ellipse की tangent है, y equal to mx plus c, जिसमें m क्या है, इस tangent का slope है, और अपने पढ़ा हुआ है, कि line एगर y equal to mx plus c, की, इस ellipse को touch करती है, तो condition of tangency क्या थी, c square equal to a square m square plus b square, तो c क्या आ गया, ये आ गया, y equal to mx plus minus root of a square m square plus b square, इतना आने, ये tangent की question है, अब आपको h के एर constant में लाना relation, तो देखो क्या करो, फर्स्ट और ये tangent, point m से पास होगी, तो point m, h, k, क्या करें, इसको satisfied, तो क्या करें, x को h और k को y, तो क्या आ गया, k equal to mh plus minus root of a square m square plus b square, इतना आने के बाद अब देखो, आपको h के और constant में लिए लिए इसन फान आट करना है, तो इसमें वेरीवल को न बचा, only m, इस m की वेरी उपट कर दो, तो answer आ जाएगा, तो देखो, m क्या है, इस tangent का slope, तो अपने काम करते हैं, point mhk है, ये 0, 0 है, तो om का slope क्या होगा, slope of, कैसे देख देते हैं, slope of om, y to minus y1 upon x to minus x, तो क्या गया, h minus 0 upon k minus 0, k minus 0 upon h minus 0, इसका slope k upon h है, इसका slope m है, तो ये line के perpendicular है, तो perpendicular line का slope हमेश्चे क्या होगा, ultra or negative, तो क्या गया, m upon m to minus 1, तो k upon h into m, minus 1 करोगे, तो इससे m कितना जाएगा, बोलो, minus k h upon k, इस m की value को इदर put कर देना, put करने के बाद, इस m को लियाना left में, तो ये क्या गया, minus h upon k, तो क्या गया, h square upon k, तो ये आगया, k plus h square upon k, equal to root of this part, put करने के बाद, इसकी बहुत साथ क्या कर देना, squaring, तो आपका answer आजाएगा, ठीक है, और इसको जब solve करते हैं, तो बेटा इसका fourth option match कर जाएगा, तो इस type से इस question को solve करना है, तो ठीक ठाक सा question है, ठीक है, चलो, ठीक है, तो ये बहुत simple method है, अगर आप इसको parameter form से करोगे, a cos theta, b sin theta से, तो से भी कर सकते हैं, उसमें sin cos को element करना थोड़ा सा complex है, चलो, उसके बाद देखो question number 14 है जी, if this part, touch this ellipse of this part, ये line इस ellipse को क्या करती, touch करती, इसका मतर्द ये line is ellipse के लिए क्लिए है, tangent है, point of contact है, उसका eccentric angle क्या होगा, तो देखो क्या करना है, ये ellipseल है आपका, ये एक line है, उसको क्या करती है, ये line क्या है, root 3, bx plus ay minus 2, ab equal to 0, अब एक काम करो ना, यार, ये जो point of contact है, इस point of contact का क्या बताना, eccentric angle, तो इस point piculate कर दो, a cos theta, b sin theta, finish, a cos theta, b sin theta, तो point p पे tangent की question क्या होगी, t equal to 0, तो क्या होगी, t equal to 0 का मीनिंग, x square को x x 1 से, y square को y 1 से replace कर दो, तो क्या जाएगी equation, x upon a cos theta plus y upon b sin theta equal to 1, a b से multiply कर दो cross, तो क्या आएगी, b cos theta x plus ay sin theta minus a b equal to 0, equation second and first both are identical, ये tangent की equation तो question में गिवन है, और point p लेट करने के बाद आपने again tangent की क्या की equation find out, तो 1 और second both are same tangent, then both are identical, तो क्या concept, a1 upon a t equal to b1 upon b t equal to c1 upon c2, तो क्या जाएगा देखो, इदर x का coefficient क्या गया, b cos theta upon, उदर x का coefficient root 3b, b cos theta upon root 3b equal to a y का coefficient a sin theta upon a equal to constant term, इदर कितनी है, minus a b upon minus k2 a b, ये लो, ये cancel out हो गया, तो देखो, ये ultimate आगया 1 by 2, तो 1 by 2, तो first और इसको पकड़ो गए, तो इससे तो आगया cos theta equal to root 3 by 2, ठीक है ना, और बच्चो, ये से ए cancel, तो इससे आगया, scientific equal to half, दोनों पर जान दें, तो सुनो, cos की value positive, sin की value positive, simultaneously निका होगी first quarter में, तो sin theta की value half का बाती 30 degree पर, sin theta half 30 पर होगा, तो cos 30 भी rule 3 by 2, तो इसका theta क्या जाना चीज़, 30 degree, 30 का मीनिंग 5 by 6, तो इसका first option, तो एक simple सा question है, तो चलो, उसके बाद देखो question number 15 नहीं, the sorted distance between the line x plus y equal to 10 and the ellipse of this part, क्या मीनिंग है, इस line की ellipse से minimum distance क्या होगी, तो अभी बहुत important parties को समझे, जब भी आपको एक curve given हो और एक line given हो, और curve और line के between क्या पूछे minimum distance, तो देखो क्या करना आपनको, तो तीन case हे जाएं, एक line हो सकती, एक curve हो सकता है, दोनों curve भी हो सकते हैं, तो अभी तो इस पर बात करते हैं, देखो ऐसे समझो, यह ellipse given है आपको, और यह line ऐसे given है, तो इस line की ellipse से क्या चीए minimum distance, तो इधान के two curve यह एक curve एक line के between जो minimum distance है, lies along their common normal, तो चलो यह minimum distance से मान दी मैंने, common normal का मतलब इस point पे जो tangent होगी, वो इसके क्या होगी बोलो, एक मेंदो पौट, ऐसे, यह इसकी common normal है, तो इस point को P माल लेते हैं, इसको M, तो आपको PM distance कर नहीं calculate, इसकी question क्या है, X plus Y minus 10 equal to 0, तो PM distance को देखो कैसे calculate करो के, एक बाह बता हो, आप उनको कैसे भी करके हैं, इस point P की क्या मिल जा, coordinate, तो point की line से distance का formula लगा दो, तो point P लाना आपको, क्या करो, इस given ellipse पे, आप point P लेट करो, 4 cos theta, 3 sin theta, कर लिए let, करने के बाद, क्या लेखोगे, equation of tangent T equal to 0, क्या जाएगी, X upon A cos theta plus Y upon B sin theta equal to 1, इतना आने के बाद, इस tangent का जो सुरूप है, simple सा फंडा, इस point पे tangent और ये line बहुता parallel to each other, इसका सुरूप कितना minus given, तो इसका सुरूप, इसके सुरूप के क्या कर दो equal, इसका सुरूप क्या होगा, minus X का coefficient cos upon 4 upon sin upon 3 equal to minus given, तो ये आगया, minus से minus चला गया, cos upon sin 3 by 4, तो इससे आगया ultimate कितना, 10 theta आगया बेटा, 3 by 4, दोबार सुनो, sin upon cos 4 by 3 आगया, क्या आगया बोलो, 4 by 3, 10 theta 4 by 3 आगया, ये लो, ये 4 है, ये 3 है, ये ठीटा है, तो ये 5 आगया ना, तो अपने पास point P आगया और क्या, ठीके, cos theta की value 3 by 5, तो ये आगया 12 by 5, तो point P आगया, 12 by 5, 12 by 5, point आगया, ये line पता है, तो PM distance क्या होगी, line में point put करो, तो 12 by 5, 12 by 5, 24 by 5, minus 10 का mode upon root 2, तो इस type से इस question को solve करना आपको, ठीक है तो EGV में solve कर सकतो, लिख लो और क्या है, तो इसको solve करने पर इसका fourth option मेंच कर जाएगा, चलो उसके बाद देखते हैं, next question, question number 16 में क्या करना है, जान दो अगेन में legboard पे, ठीक है, if the foci of the ellipse this part and hypervola of this part coincide, इस ellipse और hypervola की foci क्या करती है, coincide करती है तो बताओ, B square की value क्या होगी, तो वोई simple सा question है, तो क्या करोगे, आप पहले लेको ellipse की foci है, plus minus A, B, तो क्या जाएगा बोलो, पहले इसकी centricity क्या होगी, बोलो, root of 1 minus B square upon A square, तो इसकी foci होगी, plus minus A कितना है, 4, centricity कितनी root of 1 minus B square upon, 16, B is B, इसकी foci है, फिर लेको आप hypervola की foci है, hypervola की question क्या थी, इस part, तो इसकी foci होगी, plus minus A, B, तो पहले एक काम करते हैं, इस 25 से multiply करते हैं, तो यह आ गया, x square upon, क्योंकि light side में बनाना चाहिए, यह लो, 25, minus Y square upon, 81 upon, 25 equal to 1, यह आपकी hypervola की, इसका A आ गया, से B आ गया, तो पहले लेको centricity का formula, अंडूड of, 1 plus this upon this, तो क्या जाएगा, 81 upon 144, इस centricity हो जाएगी, इसकी, 141 plus 81, 225, 15 upon 12, इस centricity, A और B की value put कर देना, put करने के बाद, देखो, इनको तो equal करी नहीं सकते तो, दोनों भी है, तो आप इस value को, this value को क्या करोगे, equal, equal करने के बाद, इससे 20 square की value हो जाती, बेटा, 70, ठीक है न, तो इसकी calculation आप कर सकतो, तो 20 square, 7 आ जाएगा, इसका, ठीक है, चलो, तो एक simple सा question था है, उसके बाद, देखो, question number 17, question number 17 में क्या करना है, if 5, 12 and 24, 7 are, फुकाए of a hyperbola passing through the origin, यह जो दो point given है, यह hyperbola की फुकाए है, then the value of 12B upon root of this part, where is the centricity of the hyperbola, तो देखो क्या करना है, diagram बना सकते हो है, नॉर्मली भी कर सकते हो, यह hyperbola है, hyperbola extended लो यह रफली लो, no problem, question में सीधा concept है, एक फुकाए तो given है, 5,L, इसको माल लेते है, S1, एक फुकाए है, S2H, 24,7, और यह जो conic section, वो 00 से पास करना है, इसको P माल लेते हैं, तो एक बास सुनो, आपको एक conic section की फुकाए given है, और वो conic section किसी point P से पास होता है, तो अपने hyperbola और ellipse की एक second definition पड़ी हुई है, एक point की 2 point से distance का sum अगर constant है, तो उसका locus तो क्या होगा, ellipse, और एक point की 2 point से distance का difference अगर constant है, तो उसका locus क्या होता है, hyperbola, मतलब S1P minus S2P का जो difference है, वो constant कितना होगा, तो उसका locus क्या होगा, hyperbola, तो इससे authenticity find out कर सकते हैं, यह definition है, conic section की, तो देखो इससे क्या आगया, S1P तो आगया 13 और यह आगया बेटा, distance formula से 25 यह लो, S1P आगया, S2P आगया, तो इनका difference क्या आगया 12, तो 12 इकल तो आगया 2A, यह लो, तो A आगया से 6, A6 आने के बाद अपने क्या पड़ा हुआ है, दोनों फुकाय के between तो distance से वो हमेशे क्या होती है, 2A, S1 is 2A, 2A equal to आगया, S1, तो इन दोनों पॉइंटों के बीच की distance क्या होगी, 24 minus 5 का square, plus 7 minus 12 का square का root, तो इसको जब solve करोगे बेटा, तो यह value आती है, root आगया, इतनी है करके देखना ना गरते हैं, 386, 2A को क्या लोगे 12, तो E क्या आगया, root 386 यह आगया, 12E equal to this part, तो क्या जाए कि इसका answer one, ठीक है, तो यह, आप कोनिक section की second definition याद करें, ellipse और hyperbola में, कि 1 point की 2 point से distance का सम अगर constant है, तो उसका locus ellipse होगा, और 1 point की 2 point से distance का difference अगर constant है, तो उसका locus क्या होगा, hyperbola, जिसमें, दोनों फुकाय की बीच की distance समिशे क्या होती है, तो यह, हो चाय कोनिक section आपका standard हो या, एक general कोनिक section हो, ठीक है, चलो, उसके बाद देखो, question number 18 में क्या वो लगया है, two vertical poles are 150 meter apart and, मतलब दो poles है vertically, उनकी between distance आपको given है 150, ठीक है, and the height of one is thrice time that of the other, एक की height second की triple है, ऐसे बो, if from the middle point of the line joining their feet, इन दोनों vertical points की जो feet है, उन point को join करने वाली line का जो middle point है, and observe find, उस point से आपने क्या observe किया, the angle of elevation of their top of the poles are complementary, मतलब उस middle point से दोनों के top का जो angle of elevation है, वो complementary है, मतलब एक का ठीट है दूसरे का 90 माने शीट है, then the height of the shorter pole is, तो जो छोटा वाला pole है, उसकी आपको क्या बतानी है, बोलो distance, तो चलो सबसे पहले क्या करते हैं, इसका diagram डो करते हैं, तो देखो जैसे, ये चलो ये मैंने बड़ा वाला pole मान लिया, और ये छोटा वाला pole, इनके feet को join किया आपने, ये distance अगर x है, तो ये क्या है, इसकी thrice तो उसको 3x माल लेते हैं, फिर क्या बोला गया है, ये इनका middle point है, ये total distance कितनी है, 150, तो ये 75, ये भी 75, अब आपने इस middle point को इससे join किया और इससे join किया, तो ये बोला गया है, ये angle theta है, complementary angle, तो ये कितना है, 90 minus theta, ये लोगा है, अब तो क्या करना है, आपनको x पूछा यार, तो एक बाला लगा देना, 10 theta का formula x suppose 75, छोटे वाले triangle में, छोटे वाले triangle में क्या आगया, बोरो बेट 10 theta equal to xy 75, similarly बड़े वाले triangle में, 10 91 theta क्या होगा, कोट theta, तो ये आगया, कोट theta equal to x upon, sorry, 3x upon 75, आपको x ये, मतला 10 theta, कोट theta को limit करना, तो multiply कर दो, क्योंकि 10 into quote का multiply किया जाएगा, 1, तो आगया, 1 equal to 3x square upon 75 into 75, तो कितना आगया, देखो, ये 25 आगया, तो ये आगया बेटा, x square equal to 75 into 25, इसका root लेलो सब, 25 का root तो 5 आगया, 75 का मतला 25 into 3, तो 25 का root 5, और 3 का root is root 3, तो क्या आगया, 25 root 3, तो x आजाएगा, 25 into root 3, तो मेरे according इसका second option क्या होगा, बोलो, correct होगा, तो एक simple सा question, उसके बाद देखो, question no. 19 क्या बोला गया है, two vertical poles of height 20 meter and 80 meter standing apart on a horizontal plane, एक की height 20 meter है और एक की 80 meter है, जो horizontally plane पे stand बूए है, their heights of the pole of intersection of the line, joining the top of each pole to the foot of the other, from this horizontal plane is, देखो इसका meaning क्या तोड़ा समझो, ऐसे समझो, यह vertical pole है, जिसकी height 80 है और इसकी height 20 है, यह 80 है, यह 20, अब यह बोला गया है, apart from it, the height of the point of intersection of the line, joining the top of each pole to the other foot, मतलब, इसके top को तो इससे join किया आपने, और इसके top को इसके foot से join किया, तो इनका जो intersection point है पी, इस point की, इस surface से क्या बतानी है, height, मतलब यह x calculate करना आपने को, तो अब देखो कैसे करना इस कोच्छा, आप इस distance को let कर दो, x1, इसको let कर दो, x2, अब let करने के बाद ध्यान दो थोड़ा blackboard पे, यह जो बड़ा वाला triangle है, और यह छोटा वाला triangle, यह दोनों triangle कैसे similar, यह ऐसे समझो ना, simple सा, इस angle को alpha मानलों आप, एक बार तो बड़े वाले triangle में लगा तो 10 alpha, 10 alpha क्या होगा, 20 upon x x1 plus x2, और एक बार छोटे वाले triangle में क्या होगा, x upon x1, यह लोगई, equation number first, similarly एक बार इस वाले triangle को पकड़ो, यह angle मालने तो यह अपन बीटा, तो बड़े वाले triangle में क्या होगा, 10 beta, 80 upon x1 plus x2, यह लो, 80 upon x1 plus x2, equal to small triangle में x upon x2, इतना आने के बाद, अब आपको x ही है, इसका अब आप x1, x2 का इलिमेट करना, तो यह काम करो ना, अब first of all, first equation को क्या करो, second equation से divided, जब आप first equation को second से divided करोगे, तो यह cancel out to 80 upon, sorry, 20 upon 80 क्या आगे, 1 by 4, equal to इदर क्या आगे, x2 upon x1, क्यों कि x1 नीचे चला जाए, x2 पर, तो इस से ultimate T आगे, x2 equal to 4x1, यह लो, तो x2 की value को जब 4x1 लो गए, तो क्या बन गया, 5x1, यह 5x1 आ गया, x1 से x1 चला गया, तो x1 कितना आ गया, 20 upon 5, तो इस type से question को solve किया गया, अपन को x2 को 4x1 फूट करना, तो x2 को जब 4x1 लो ग 5x1, तो 80 upon 5x1, तो कि अपन को x1 को कैंसे रणना है, तो इस type से question को solve कर सकते है अपने जीए, तो इसका answer क्या जाएगा, वालो, 16 answer जाए, चलो, उसके बाद देखो, question number 20, section D का, section E का last question है, if the angle of elevation of cloud from a point P, which is 25 meter above a lake V30 degree, and the angle of dispersion of the reflection of the cloud in the lake from point P, 60 degree, then height of the cloud from the surface of the lake, तो देखो क्या करना है, इसका diagram बनाते एक बार, ऐसे समझो, ये एक लेक है, पानी बढ़ा हुआ है, अब क्या वो लगे है, ये एक cloud है, और इस lake से 25 meter पे, एक point P, ठीक है, इस point P का, इस cloud के साथ, angle of elevation, कितना given है, बोलो, 30 degree, बना दी, अब सुनो, ये water बरा हुआ है, अब इस cloud का, जब आप इस water में क्या रहोगे, reflection, तो reflection क्या होगा, देखो, ये 25 है, इस distance को माल लेते हैं अपन X, तो इस cloud का, जब आप इस reflection लोगे, इस में, water के अंदर, तो reflection, same distance में नीची इकतर बनता है, तो ये distance क्या होगी, 25 plus X, ये लोग, और अब क्या वो लगे है, इस point P का जो ये reflection है, इसके साथ, angle कितना वो लगे है, 60 degree, तो बताओ, इस cloud की surface से distance, 25 plus X बताना है, तो X की value find out करो, तो काम करो न, इसको Y मान लो, तो X की value को लाने के लिए क्या करना है, एक बार तो इस वाले triangle में लगा दो, 1030 X upon Y, तो क्या आगे बोलो, 1030 degree equal to आगे X upon Y, और एक बार इस नीचे वाले triangle में क्या लगा दो, 1060 this upon Y, तो क्या जाएगा बो 1060 degree equal to this upon this कितना, 50 plus X upon Y, अपन को X लाना है, तो पहले क्या करोगे, Y का elimination, तो एक काम करो, फर्स्ट equation को कर दो, second से divide, जैसी divide करके जब आफ सोल करोगे बेटा, तो X की value find out होगी, आपकी 25, तो क्या आगया, 25 plus 25, तो यह जो cloud है, इसकी, lake के surface से distance का होगी, 50 answer जाएगा तो इसका, तो इसका first option होगा, ठीक है, तो इस type से question को प्रिया गया, चलो अपन इसके बाद आगे बरते है, section D पे हैं, तो चलो, अपन section D start करते हैं, तो देखो, section D का question number first क्या है, 5 question S के अंदर, the curve X Y equal to C, C greater than 0 है, and the circle, X is का Y square equal to 1, touch at two distant point, then distance between point of contact, तो तो दोको बहुत सिंपल सा question है, तो कैसे करना ज्यान दो, यह जो करवे एक होने, rectangle hyperbola, C positive है, इसका मतलब, यह तो diagram वनेगा first quadrant में, या third में, X and Y both are positive या both are negative, यह बनाने के बाद, यह जो circle is का center 0-0 है, तो अब बोला गया कि बताओ, touch at two distant point, then find their point of contact, तो क्या होगा, तो इनके between आपको distance पूछी गई, यह इसको touch करता, तो यह काम करो न, आप इन दोनों कर्व को क्या करदो बोलो, simplify, तो इन दोनों कर्व को simplify करने के लिए क्लिए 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 क्ल होंगे y equal to x के about symmetric हैं तो गए दोनों diagram अगर y equal to x के about symmetric हैं क्या हम वहलो y equal to x के about symmetric तो आप क्या करोगे इस कर्व का index point y equal to x के साथ तो y को जब आप x लोगे तो क्या गया 2x square equal to 1 तो x equal to 1y2 तो x आगया 1y root 2 तो यह point आगया 1y root 2,1y root 2 और यह भी क्या होगा 1y root 2,1y root 2 sorry minus तो उन दोनों के वीच की distance आप find out कर सकतो using the distance formula तो इस टाइप से इस question को किया गया ठीक है चलो उसके बाद देखो question number second में क्या करना है ती number of points on the hyperbola this part from which mutually perpendicular tangent can we drawn to the circle this part मतलब question बोला गया कि इस hyperbola पे कितने point हो सकते जिससे आप इस circle पे mutually perpendicular tangent draw कर सकते हो तो दो को उस question को कैसे करना चाहिए थोड़ा समझे एक बात एक circuit जिसका center 0 0 एए radius a है तो को इस hyperbola को बना सकते हो इस 3 को अपन में लें आओ तो क्या आगया 3a square बतलब a आगया root 3a यह root 3 इदर होगा यह इसका बनी गया भई hyperbola यह point है minus root 3a,0 और यह कितना है बोलो root 3a, sorry root 3a,0 अब देखो यह point है आपका 1,0 देखो इसमें कैसे करना चाहिए एक option तो क्या है आप इस hyperbola पर एक point let कर दो a sec theta,b ten theta और इस पर draw कर दो pair of tangents और बाद में इसकी equation दो ss1 equal to t square और बहुत tangents are perpendicular to each other तो क्या करते हैं coefficient of x कर पे coefficient wise कर कुछ 0 कर सकते हो आप ठीक है ना उसकी elf से कर सकते हैं वाट उससे वैट option क्या ध्यान दो blackboard पर कुश्चन में बोला गया कि इस hyperbola पर वो point बताओ जिन point से आप इस circle पे एलिफ साइप पर वोला पे अगर आप पैरा वोला एलिफ साइप रवोला और circle पे अगर आप क्या ड़ो करतो हो perpendicular tangent तो उन points का लोका समझेश क्या होगा director circle इसका meaning ऐसे समझो आप कि यह जो circle है इस circle का जो डायक्टर circle होगा उसी डायक्टर circle के point से आप इस circle पे क्या दो कर सकतो perpendicular tangent तो x square पर y square equal to a square का डायक्टर circle क्या होगा x square पर y square equal to 2a square यह आपको आना चाहिए इस circle का क्या होगा director circle क्या होगा 2a square मतलब इसकी radius क्या root to a तो यह root to a तो यह थर होगा ना यह जी रूट तो यह बने गया इसका डायक्टर circle मतलब डायक्टर circle पे आप कहीं भी पॉइंट लोगे तो उससे हमेशा आप circle पे क्या डॉक कर सकतो और by chance इस question को थोड़ा अच्छे समझना है, गलती से इस root 3 की जगेगर 2 कर दी जाए, क्या कर दे 2, तो फिर ये root 2 है आगे न, इसका meaning ये जो hyperbola आपका ऐसे बन जाएगा, ये circle, ये director circle, तो hyperbola आपका इस type से होगा, तो फिर आप क्या करोगे, ये जो director circle है और ये hyperbola है, इनक comment point से आप 2 tangent do कर सकते हो, फिर 2 answer हो सकता है, और by chance, ये 2 ना होके इसको 1 मान ले, by chance, क्या लेट कर दे 1, तो फिर क्या होगा, ये आपका diagram ऐसे बनेगा, तो फिर ये जो hyperbola है, ये इस director circle को क्या कर देगा, 4 points पे cut, तो इन 4 points से आप इस director circle पे, sorry, इस circle पे perpendicular tangent do कर सकते हो, तो 4 answer आएगा, ठीक है तो इस type से इस question करना है, तो अभी तो इसका answer आपको 0, fill करना है, चलो, उसके बाद देखो question number 3 क्या बोला गया, if x plus y equal to k is normal to the y square equal to 4ax, ये x plus y equal to k, इस parabola के लिए के normal है, तो बताओ की की value क्या होगी, तो सुनो, ये पनने पढ़ा हुआ है, एक parabola y square equal to 4ax, ऐ से, और लेट ये इसका normal है, y equal to mx plus c, इसका normal का सलूप अगर m है, तो equation of normal क्या होगी, y equal to mx minus 2am minus am q, इसका अभी c आगे न, तो अपन को क्या पूछा गया है, कि ये line is parabola का normal है, तो condition of normality, जैसे एक line ellipse की tangent है, तो क्या पढ़ते है, c square equal to a square m square v square, similarly, ये आपकी normal की question है, और ये normal है, ये normal है, ये normal है, ये normal ही एक तरीके से, तो condition of normality क्या होगी, इससे क्या आगे, y equal to minus x plus k, मतलब m तो आगे, minus k 1, और c कितना है, वहलो, k, तो condition of normality क्या होगी, c equal to minus k 2am minus k am q, ठीक है, जिसमें a की value क्या, 4 equal to 12, तो a आगे 3, a को 3 put कर देना, और m को minus k 1, जैसे put करोगे, तो इससे value आजाती है, आपकी 9, तो c आपका क्या होगा 9, तो एक line, अगर पैरावला के लिए के normal है, तो अब condition of normality ये उज़ करोगे, या तो इसको याद रखो, y equal to mx minus 2am minus am q, तो क्या बनगी, y equal to mx plus c, तो एक condition of normality is c equal to this k, तो minus 2am minus am q, तो c की ज़गे k लिख देना, ये पूछा आसमे, और बाद में, a को 3 और m को minus 1 put कर देना, तो k आपका 9 answer आजाए, ठीक है, चलो, उसके बाद एको question number 4th is, पढ़ो, tangent and normal are drawn point 16, 16 on the parabola y equal to 16, इस पॉइंट पी से आपको parabola y equal to 16, ने इस पे tangent and normal दो नोट रो करने हैं, which intersect the axis of the parabola at a and b, जो इस point P पे जब tangent रोगे, वो तो इस parabola की axis को a point पे meet करती है, और normal point B पे meet करती है, X axis को, मतला X axis को, C is the center of the circle passing through the point P, C क्या है, एक circle है, C is the center of the circle passing through the point P, A and B are point P A and B, a circle is passing through the point P A B, एक circle point P A और B से pass होता है, angle CP भी आपका ठीटा है ते बताओ, 10 ठीटा की value क्या होगी, तो देखो कैसे करना है, सुलो, चलो एक पार diagram बनाते हैं पर, देखो, ये parabola given है, y square equal to 16x, इस parabola पे आपको, एक point P given है, 16, 16, ये तो draw की आपने इस पर tangent, तो point पता है, parabola given है, तो tangent की question क्या होगी, T equal to 0, T का meaning y square को yy1 से, तो y1 is 16, equal to 16, x कोई जागे, x plus x1 y2, ये लो, 16 से सोच चला गया, तो ultimate T क्या गया, 2y equal to x plus 16, ये लो, तो y को 0 लेने पर x कितना जाएगा, minus के 16, तो ये point A तो आगया, minus के 16, ठीक है, अब आप क्या करोगे, इस point B पे normal draw करोगे, तो ये point B, तो जब आपको tangent का slope given है, 1y2, 2 से डिवाइड कर देना है, इसको, क्या आगया, xy2 plus 8, तो tangent का slope half है, तो normal का slope क्या होगा, minus के 2, normal की question में, जैसे आप y को 0 पट करोगे, बेटा, तो ये point आता 24, 0, ये तो इस question का meaning है, अब आपन आगे बढ़ते, c is the center of the circle, passing through the point PAB, अब देखो, समझो उसके बाद, एक circle है, ये angle 90 देना है, एक circle है, जो point P, point A और point B से pass होता है, तो चलो, एक circle pass करा देते हैं, तो दोड़ा केरफुली देखो, एक circle अगर point P, A और B से pass होता है, और ये angle 90 है, तो इसकी code है ना, तो ये code अगर circumference पे 90 degree बनाती है, इसका मतल़ एक code क्या होगी, इसकी diameter है, और अगर ये इसका diameter है, तो इसका midpoint ही क्या होगी, तो इसका center आगया, C कितना, summation Y2, तो 4,0 ये लो, P आगया, C आगया, और B पता है, तो angle क्या पूछा है, C, P, B, तो क्या करना है, इसको join कर देना है, आपको ये angle बताना बेटा, ठीटा, 10 ठीटा बताना तो एक काम करो, P पता है, देखो पहली बात तो ये angle 90 है, तो 108 परसेंट ये ठीटा क्या हो, 90 से छोटा है, इसका मलदा 10 ठीटा की बेलू, कैसी होगी positive, ये point गिवन है, आपको ये point पता है, तो पहले लिखना है, इसका slope M1, M1 इज, Y2-Y1 upon X2-X1, तो क्या आगया, 16-0, 16, upon 12-4 is, 16-4 is 12, तो क्या आगया, 16Y, 12, ये M1 slope आगया, similarly, P given है, D given है, तो इसका slope लिखना है, M2, दोनों का slope आगया, तो क्या लगा होगे, two line की between angle का formula, 10 theta equal to M1 minus M2 upon 1 plus M1 M2 का mode, जैसे आप इसकी calculation करोगे, तो 10 theta कह जाएगा, बोलो, 2, ठीक हो, जहान ने के, ये angle already 90 से चोटा है, तो 10 theta की value positive होगी, ठीक है, चलो, इसका आपन को two answer fill करन है, और उसके बाद देखो, इसका last question है, question number 50 में देखो, क्या बोला गया, number of state lines which are normal to y square equal to 4x, क्या बोला गया, number of state lines which are normal to y square equal to 4x, as well as tangent to the hyperbola this part, आपको ये बताने हैं कि इस parabola पे कितनी normal से हैं, जो इस hyperbola के लिए, किसकी तरह वीव करती हैं हो, tangent की तरह है, तो देखो कैसे पहले एक बार समझो, ये लेटे ऐसे parabola गिवन है, और ये लेटे एक rectangular hyperbola है, तो question में बोलाएगा है कि इस parabola पे ऐसे कितने points हैं, जिससे आप normals डोकर होगे, तो वो normal, इस पे किसकी तरह काम करना चाहिए, tangent की चाहिए, मतलब इस point पे अगर ये normal है, तो इस पे क्या बनान equal to 4x जो parabola है, इस पे normal, इस hyperbola पे किसकी तरह भी एफ कराएगा, tangent की तरह है, तो पहले आप लेको equation of normal of the parabola, इस parabola पे आप एक normal की equation लेट करो, तो normal की equation क्या लेट करते हैं, इस लोग फो में, y equal to mx minus 2am minus k amu, ये आपने इस hyperbola पे क्या लेट, sorry, इस parabola पे क्या लेट की equation of normal अब ये जो normal है, ये इस hyperbola पे क्या है, tangent, तो hyperbola पे कोई भी line है, let y equal to mx plus c, अगर ये line, इस hyperbola पे क्या है, tangent, तो condition of tangency, c square equal to a square m square minus b square, तो ये काम करो, ये line है y equal to mx plus c, जिसमें c तो कितना आगे दिस पार्ट, और m को input करो, तो c square की value तो क्या लेकोगे, c square आगे, minus k2am, minus kam cube का all square equal to a square m square और b की जगे भी क्या लोगे, a, क्योंकि ये rectangle hyperbola तो, देखो, a और a, कॉमना के बार a square आगे, और a square से a square cancel out, चलो, पहलो, पहलो, इसको रिमूब परो, तो remaining party, minus 2m, minus m cube का all square equal to कितना, m square minus 1, इसकी scoring again open करो, तो देखो, आगे, 4m square, plus m की power 6, plus 4m4, minus m square plus 1 equal to 0, तो देखो, अल्टिमिटिक है, m में power 6 की equation है, तब ही मत बुल देना फटाफट, कि m की 6 values हैं, तो total आपन 6 normals draw कर सकते हैं, आप यह देखो कि m की real values क्या हूंगी, तो काम करो, इसमें आपन m square को beta t कर लेते हैं, जब आप m square को t लोगे, तो क्या आगया, t की power 3, t की power 3, plus 4t square, 4t square आने के बाद क्या आगया, 4m square minus m square, 3m square, तो plus k, 3, t square, plus 1 equal to 0, यह t में क्यूब हैं, और ultimate t में होगा क्या, जब आप इसको एक function let करोगे, f of t equal to, क्या let करोगे, function f of t equal to, तो beta e, जो t में क्यूब है, इसका जब आपन diagram मनाएंगे, देखो, अगर t को positive लोगे, तो all terms are positive, और t को negative लोगे, यह cubic equation है, इसका जब आप f dash करोगे, तो इसका f dash x positive होगा, मतलब यह increasing function है, तो इसको cable, इसका a की root होगा, और वो root कैसा होगा, t negative, आपने m square को t late किया, तो it is become cubic in t, और इस cubic equation का only one root है, और वो भी कैसा root है negative, क्योंकि यह t positive लेने के तो हमेशा positive value होगी, और आप f dash t करना, f dash t इसका positive होगा, तो f of t is increasing function, तो t negative आ गया, तो इसका a root आतो गया, वो t कैसा negative, वो m square को t लोगे, तो m square equal to negative, तो m की value के real हो सकती है कि no, इसका meaning, इस hypervola पे ऐसा एक भी point नहीं होगा, जिससे आप इस hypervola पे क्या draw कर सकतो, tangent, इस hypervola पे कोई भी point ऐसा नहीं ले सकते, जिससे normal draw करोगे, तो वो normal, इस hypervola पे किसकी तरह आप काम करेगी, वो लो tangent, तो इसका answer zero fill करना है, ठीक है, तो इस step से इस question को solve करना है, चलो बेटा जाओ, thank you.